हिमाचल में बसे 100% कपैस्टी पर चलाई जा रही हैं लेकिन अभी तक टैक्सी चालकों को शोशल डिस्रेंसिंग का पार्ट पढ़ाय जा रहा है जिसे ओटो और टैक्सी चालकों में बेहत द्रोश देखा जा रहा है टैक्सी चालकों की मांग है कि उन्हें भी बस के तरह पूरी सवारियां बिठाने की अनुमती मिलनी चाहिए अभी बेक केबल तीन सवारियां ही बिठा पा रहे हैं जिसकी बज़़ा से उन्हें भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है उन्ने कहा कि लोकडाउन के चलते पहले ही उन्हें भारिक गाटा उठाना पढ़ा है अब अनलोग हो चुका है लेकिन परदेश सरकार उनके साथ भेदवाव कर रही है क्योंकि परदेश में बसें पूरी क्षमता पर दोड़ रही है लेकिन टेक्सियों को तीन ब्यक्तियों स इसे देखकर ऐसा परतीत होता है कि परदीश सरकार नियोमों में दोरे मापदंड अपना रही है। उन्होंने कहा कि जो छोटी टेक्सी बहान है उसमें अगर एक ही परिवार के चार ब्यक्ती कहीं जाना चाहते हैं तो बेन नहीं जा सकते। मजबूरन उन्हें बड़ी टेक्सी को किराय पर लेना पड़ता है जिसे जहां एक और छोटी टेक्सी चालक को ग्राहक नहीं मिलता वहीं ग्राहक को जादा पैसे खच करने पर रहे हैं। उन्हें ने कहा कि कॉबिट के संकटकाल में जहां एक और सभी आर्थिक रूप से कमजोर हो चुके हैं वहीं सरकार के कुछ नियमों के कारण सभी को हानी उठानी पड़ रही है जिस पर सरकार को कुछ जल्द फैसला लेना चाहिए और बसों के तर्च पर टेक्सी और ओटो में भी 100% सभारियां बिठाने की अनुमत ही देनी चाहिए उसके लिए हमें बड़ी गाड़ी को उफर करना पड़ते है इसलिए लेकिन सरकार को करना चाहिए कि जब 100% अपनी बसों में कर रही है प्राइविट बसों में कर रही है तो हमारे लिए भी किस्ता देनी है हमने भी घर परिवाच लाना है अपना समिश्या यारी की होता है कि फैमिली के साथ चार बंदे आते हैं तो अब हमारी गाड़ी जाएगी नहीं च्छोटी तो जाएगी नहीं क्योंकि उसमें तीन ही ले जा सकते हैं क्योंकि इससे तभी हमारा बीजनस बड़ेगा कि इसमें होता कई वारा काम चला जाता है तो हमारा काम हो ने रहा वह प्राइविट गाडिया चल रही है तो गवर्मेंट को इस पार में द्यांस देना चाहिए कि हमने टैक्स भी देना और हमारे खर्चे आए और प्राइविट के लिए और इससे पहले भी हमारा काम पहले बहुत खतम हुआ और अब काम हमारे पास बहुत कम है तो इससाब से हम गवर्मेंट से अनुरूद करना चाहते हैं यह जो है हमारी जो है सिटिंग कपेस्टी फूल की जाए जैसे आपने बसों को फूरी परमिशन दिये इसी तरह से हमारी गाडियों को भी फूरी परमिशन देखनी चाहिए इसमें 32 और 40 42 लोग एक साथ बस में एक विकल में बैठ रहे हैं वहीं हमारे पास 4 सवारी है मैकसिम में 4 प्लस 1 है बड़ी में 6 प्लस 1 है तो इस हिसाफ से हमारी वह भी देखनी चाहिए जब आप 40 42 लोगों को एक साथ अलाओ कर रहे हो तो चार पांच को भी अलाओ करना चाहिए गवर्मेंट को इससे जो हमारे उपर बड़न पढ़ रहा है जो सवारियां है हमारी वो इधर उधर जा रही है वो प्राइविट वालों का काम बढ़ रहा है उससे और टेक्सी का काम जो है खतम हो रहा है तो इस तरह से हमने टेक्स पर भी देना इंश्च्वरंच भी मेंगी है उस सारे खर्चे हमारे हैं इस तरह से यह मारे को घटा हो रहा है यह लगता तो यह है कि बसों वालां के बारे मा सोचते सोचते गौश्वर्मेंट जो है टेक्सी और यह चोटा ए जो ट्रांस्पोर्ट यूनिट से उनके बारे टेक्सी की मावले हम यह कहना चाहते हैं सरकार से कि जब बसों को आपने ओर दे दी आया कि फुल गाड़ी बसों में बठाओ चोटी गाड़ी में बड़ी गाड़ी में चार कर रखा है तो हमारे को भी इसमें प्रॉलम आती है कई वार चार स्वारी होती है तो एक बंदा भी स्पैसल दूसरी गाड़ी तो करेगा नहीं या फिर बड़ी करेगा तो महेंगी बैढ़ जाती है उसको तो हम सरकार से निवेदिन करना चाहते हैं कि हमारे को भी सौ प्रसेंट स्वारी का जो है टेक्सी में जो अलावड किया गया वो थू करने की जाज़त दे तीन स्वार ना सकता तो हमारी गाड़ी में क्या करोना आजाएगा तो हम तो जाते हैं सरकार से कि हमारे को भी स्थोटी दी जाए जब बसों के दी जा रही है हम भी सरकार को टेक्स दे रहे हैं कि फ्री में तो चलानी रहे हैं पहली काम नहीं है एक तो काम नहीं करोना करके काम बहुत क प्रॉल्म हो जाती कई वा तो हम सरकार से इन विदेन करेंगे कि हमारे को भी पूरी छूट दी जाए